जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिच जैन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी दिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वैल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप दिखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तो इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीक है अब Install करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा जीमेल नंबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रेजिस्टर्ट करके आँगे बढ़ेंगे जैहिन साथ क्यों स्वागत है आपका Self Study Classes एप में और दोस्तो यूटूब चैनल में दोस्तो अगर अभी तक आपने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया तो आज ही Self Study Classes का एप जरूर डाउनलोड करें ठीक है हिंदी सायत का संपूर कोर्स लांच किया गया दोस्तो Self Study Classes एप में आप मास्टर केडर एक्जाम की तयारी कर रहे हैं TGT, PGT, Junior, TETE या हिंदी सायत से सम्मन्दित किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो Self Study Classes एप आप के लिए दोस्तो बहुत ही बड़ी या टिर्की कोर्स लांच किया गया है विस्तरे तद्यन जहां पर आपको टॉपिक बाइस टेस्ट और लाइब किलास है सारी चीज, डाउट, सॉलूसन, सब कुछ मिलता है तो जरूर डाउट करें और दोस्तो आज हम डाउट से जो किलियर की किलास लेकर आते इसी प्रकार से आज हमारी यह छटवी किलास है इसको हम देखते हैं आप से पूछा जाता है धोला मारूरा दूहा की रचनाकार कौन है अब दोस्तो यह डाउट्स नमर एक यहाँ पर आपके दो चीज़ा मिलती हैं एक तो कलोल कभी और दूसरा कोसलाव ठीक है अब दोस्तो कॉस्चन में आप से जब पूछा जाता है तो एक ही आता है या तो कोसलाव बिकल्प में देगा या कलोल कभी देगा ऐसा क्यों ऐसा इसलिए है कि सबसे पहले जो मूल रचना थी डोला मारूरा दूहा वो कलोल कभी की थी लेकिन दोस्तो बाद में कोसलाव ने इसमें और भी दोस्तो चंद जोडे है ना कुछ पद और जोड दिये इस डोला मारूरा दूहा में और कोसलाब भी सही है बिकल्प अनुसारपन को तरकलोल कभी और कोसलाब लगाना दोनों एक साथ बिकल्प में कभी नहीं आएगा ठीक है तो यह डाउट्स नमबर एक आपका किडियर दूसरा दूसरा कॉस्चन है दोस्तों आप यहाँ पर कलम का जादूगर किसे कहा जाता ह है यहाँ से कॉस्चन आते हैं और दोस्तों कन्फ्यूजन यहाँ से होता है भैंकर है ना अगर यह ऐसी कॉस्चन आपका आएगा कलम का जादूगर तो आपको याद रख लिना राम ब्रक्ष बैनी पूरी यहाद कर लिना ब्रक्ष की कलम का जादू ब्रक्ष की कलम का तो लगाना प्रेम चंद, कलम का मजदूर किसे कहा जाता है, तो प्रेम चंद, भासा का जादूगर, स्यो पूजन सहाय को कहा जाता है, और दोस्तो सब्दों का जादूगर, कमलेस्तौर, सब्दों का जादूगर, कमलेस्तौर, और बिंब का जादूगर कहा जाता है, केदार तो डाउट्स के लिएर कलम का जादूगर रामरक्ष बेनी पुरी कलम का सिपाही प्रेम चंद को कहा जाता है ये जीवनी अलग हैं दोस्तों एक कलम का सिपाही जीवनी लिखी थी किसने अमरत राय ने कलम का मजदूर जीवनी लिखी थी किसने मदन गोपाल ले लेकिन अगर कहा जाता है ये आपसे पूछा जाए कि कलम का सिपाई किसे कहा जाता है तो आप बताओगे प्रेम चंद को कलम का मजदूर किसे कहा जाता है तो प्रेम चंद को भासा का जादूगर किसे कहा जाता तो उसे वो पूजन सहाए सब्दों का जादूगर किसे कहा जाता तो कमले स् बिम्बे का जादुगर के दारनास से है, ठीक है, तो इनको दोस्तों अपन को पढ़ना है, इनको यात करना है, ठीक है, और कलम का जादुगर पूचा गयाता तो उत्तर होगा राम ब्रक्ष बेनी पुरी, question कैसे भी आपसे पूच लिया जाए, आपको तैयार रहना है, ठीक ह омина question आपसे पूछा जाता है कभी समराट किसे कहा जाता तो दौन में doubts होता है कभी कभी तो अपन्यास samrach अगर आपसे पूछा जाए तो आपको लगाना है प्रेम चंद और अगर कभी समराट आपसे पूछा जाए तो आपको गाना हर यृद, ने दोस्तो, नागरी परचाहणी सभाँब में निसुल्क सेवाइं दी थी, इसलिए बहाँ से इनको कभी समराट की उपाधी मिली थी, तो कभी समराट हर यृद उर उपन्या समराट प्रेम चंद, बोले हरी चाहें तो कभी को समराट बना दें, हरी चाहें तो कभी को समराठ बना दें तो हरी से हरियोद और कभी समराठ हरियोद है ना उपन्निया समराठ प्रेमचंद डाउट्स के लिए अंगला देखो यहाँ पर आते छाया बात का प्रिबर्थक किसे माना जाता है यहां भी बहुत सारी लोगों को doubts है कैसे सबसे पहले तो question नॉर्मल पूछा जाता है कुछ लोगों की मन में धारना है उत्तर मुकुडधर पांडे यहां पर मुकुडधर पांडे नहीं होगा अगर question ऐसा आता है कि छायाबाद का प्रबर्तक किसे माना जाता है तो आपका right answer हो जाएगा जैसंकर पिरसाद अगर आपसे पूछा जाता है कि रामचंद्र सुकल ने चायाबाद का प्रबर्तक किसे माना तब आपका hundred percent उत्तर होगा मुकुडधर पांडे अगर आपसे question पूछा जाता है कि नंद दुलारी बाचपे ने चायाबाद का प्रबर्तक किसे म प्रबर्तक किसे माना तब आपका उत्तर भी होगा क्या जैसंकर पिरसाध को और न नार्मल अगर पूछा जाता था तो जैसंकर पिरसाध को S can इसा question आपसे आता है तो अब दोस्तों कन्फ्यूज होते किस में एक रचना गोविंद और एक रचना गोविंद और एक रचना गीत गोविंद की तो इसको आप देखो समझो। राग गोविंद की रचनाकार मीरा भाई ठीक है अब दोस्तों आप से पूछा जाता है एक क्वेस्चन और गीत गोविंद की टीका गीत गोविंद की टीका किसकी रचना है तो यह गीत गोविंद की टीका मीरा भाई की है गीत गोविंद की टीका मीरा भाई गीत गोविंद जय देओ और राग किया गोवन्द से मीरा भाई ने तो मीरा भाई किडिया डाउट्स लाइक जरू कर देना दोस्तों ठीक है यह संस्थापक कौन थे अब दोस्तों यहां क्या डाउट्स होता है बो देखो सबसे पहले तो यहां एक तो होता है संस्थापक और संपादक संप प्रिखांस महावी प्रसाद्दुवेदी को पड़ा लेकिन आज यह डाउट सापका क्लियर होने वाला है दोस्तों अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि स्रस्वती पत्रिका के संस्थापक कौन है संस्थापक कौन है तब आपका उत्तर हो जाएगा क्या चिंता मनी घोस अगर आपसे पूछा जाए कि स्रस्वती पत्रिका के प्रिथम संपादक कौन थे तो प्रिथम संपादक में आपका उत्तर हो जाएगा श्याम संदर दास यह प्रिथम संपादक थे क्या थे संपादक और फिर अगर आपसे पूछा जाए कि दोस्तों स्रस्वती पत्रिका क जो संपादक थे वो कौन थे अगर ये option में आपके नहीं आ रहा है और महावी परसाद दुवेदी आपका दिया है तो आप महावी परसाद दुवेदी लगाओगे ठीक है लेकिन ऐसा question आता है कि महावी परसाद दुवेदी स्रस्वती पत्रिका के संपादक कब बने तो कब 1903 में ये बने थे हैना प्रतम संपादक कोंते स्याम सुंदर दास संस्थापना किसने की थी या संस्थापक कोंते तो चिंता मनी घोस एक और question सबसे पहले स्रस्वती पत्रिका कहां से प्रकासे थुई थी तो सबसे पहले दोस्तों एक कासी से प्रकासे थुई थी याद रख्टेना तो स्रस्वती पत्रिका के संस्तापक कुंते चिंता मनिगोस डाउट्स नमर एक आपका किलियर है ना अब दोस्तों यहां पर आप बात करते हैं कि प्रेम और रॉमांस का कभी किसे कहा जाता है डाउट्स नमर टू यहां पर कैसे एक क्वेस्चन आपका पूछा है च्छाई रॉमांस का कभी किसे कहा जाता है दूसरा क्वेस्चन आपका पूछा जाता है प्रेम और रॉमांस का कभी किसे कहा जाता है दोनों में डाउट्स च्छाई रॉमांस और प्रेम और रॉमांस ठीक है तो इसको याद रखते ना दोस्तों कि प्रेम और रॉमांस प्रेम की बात आई तो बोले हमारे अंचल में भी प्रेम किया जाता है अंचल में है ना और च्छाई रॉमांस का कभी कौन है तो च्छाई रॉमांस का कभी कौन है बच्चन बोले बच्चन क्या करते हैं बच्चन से बच्चे बच्चे क्या करते हैं बच्चन तो बच्चन स का कभी कहा जाता है याद रखेंगे ना डाउट्स नमबर टू आपके यहाँ पर किडियर हो जाता है है ना प्रेम और रॉमांस का कभी रामिसोर सुखलंचल और च्छै रॉमांस का कभी हरीवन्स राय बच्चन ठीक है ओके लाइक जरू कर देना अपने मित्रों तक यह सीरि अगर आपसे उत्तर बन रहा है तो आपको जरूर बताना है यहां से दो क्वेस्चन आते दोस्तों एक तो आता है एडिसन हिंदी का एडिसन किसे कहा जाता है और एक आता है हिंदी का स्टील किसे कहा जाता है दोनों में कंप्यूजन होता है तो आपको कैसे याद रखना हि हिंदी के स्टील के से कहा जाता तो स्टील से आपको याद आ जाएगा कि हमें स्टील के बाल लगवाएंगे तो बाल कश्न भट को हिंदी का स्टील कहा जाता है हिंदी का मॉन्टेन भी ने कहा जाता है दोस्तों बालकन भट को ठीक है अब फिर आएगा आपका हिंदी का एड प्रताप होता है सूर का भी होता ह किसे कहा जाता है क्म那我們 के लिए अब यहाँ पर डॉट्स कैसा बनता है यहाँ पर दोस्तो भारतेंदू आ जाता है भारतेंदू तो लोग क्या लगा देते हैं भारतेंदू लगा देते हैं आओ देखाना ताओ और लगा दिया भारतेंदू नहीं लगाना भारतेंदू प्रगेंदू कहा जाता है दोस्तो नाथू राम सर्मा संकर को यह डाउट प्रगेंदू की जो पादी है वो नातु रामसरमा संकर की है तो आपको पता है दोस्तों वो किसे कहा जाता है हजारी प्रसाद दुवेदी को normal question रखा गया आपके लिए ठीक है तो बीस वी सदी का बानबht आपसे पूछा जाएगा तो हजारी प्रसाद दुवेदी आपको पता है दोस्तो हजारी परसाद दुवेदी की हिंदी साहित का आदी काल हिंदी साहित का उदभा और बिकास है ना हिंदी साहित की भूमी का इन्होंने ये तीन बहुती स्रेश्ट गरंत रेके कबीर नामक दोस्तो इन्होंने गरंती भी लेका एक रचना की इन्होंने क अब यहां से दो क्वेस्चन पूछे जाते दोस्तों कंफ्यूज होते लोग कि स्रंगार काल मिस्रबंधू ने कहा या दोस्तों विश्वनात प्रसाद ने कहा यहां पर आपको कंफ्यूजन होता है यह विश्वनात ठीक है तो आपका यहां पर दोस्तों याद रखेना है कि रिती काल को जो स्रंगार काल कहा वो किसने कहा बिश्वनात प्रसाद ने यानि कि ये नमबर जो है वो बिल्कुल शही है क्योंकि स्रंगार तो विश्चु के लोग करते हैं विश्चु के लोग करते हैं तो विश्चुनात प्रसाथ क्या बोलेंगे रितिकाल को स्रंगार काल कहेंगे है ना फिर आपसे एक question वर आता है कि रीती काल को अलंकरित काल किस ने कहा तो यहाँ पर doubts आपका रहता है और question पूछा भी जाता है तो अलंकरित काल किस ने कहा मिश्रबंध होने अलंकरित काल कहा है मिश्रबंध होने और दोस्तो स्रंगार काल कहा है बिश्वनात फिरसाद न ठीक है तो यह doubts आपका clear हो गया अब दोस्तों बात करतें अंगले प्रस्टने की रीती काल का प्रवर्तक किसे माना जाते है उसके आपको पता है की रीती काल का प्रवर्तक रामचन सुख्ल ने किसे माना चिंता मनी को स्याम सुंदर दास ने किसे माना केशा उदास को डाक्टर नगेंदर ने किसे माना केशा उदास को है ना और काल करम की दरश्टी से अगर देखें तो कौन होंगे किरपाराम ठीक है तो आप से देखो कितने प्रकार से क्वेस्चन पूछे जाएंगे सबसे पहले question पूछा जाएगा रीती काल का प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर जिन्ता मणी सही होगा लेकिन अगर आपसे पूछे जाएगा काल किरम की दश्टी से रिती काल की प्रवड तक कौन मान जाते हैं तो उत्तर हो जाएगा कौन दोस्तो किरपाराम किरपाराम ठीक है यहाँ पर आपके तीन चार प्रस्चन रहते हैं जिसमें आप अहमेशा दोस दोस्तो क्या कंफ्यूज होते रहते हैं के लिए डाउट्स अंगला क्वेश्चन अंगला क्वेश्चन है दोस्तो हिंदी सायत का प्रथम बड़ा महाकाब कौन सा है कौन सा है यह क्वेश्चन आता है तो आप कंफ्यूज नहीं होना प्रथम जो बड़ा महाकाब है वो पदमाबत हिंदी का प्रतम बड़ा महाकाब कौन सा है तो पदमाबत है ना खड़ी बोली का प्रतम महाकाब कौन सा है तो प्रिये प्रवास है ना यह भी आपको याद रख्टे ना तो यहां से याद रख्टे ना दोस्तों हिंदी का प्रतम महाकाब प्रतिविराज रासो र रचना कर जाएसी हैना हिंदी खड़ी बोली का प्रतम महा का प्रिये प्रवास रचना कर हरियोद हरियोद ठीक है यह भी आपको याद रख रहे ना यहां से आपकी जो क्वेस्चन है वो क्या हो जाती किलियर कि डाउट्स वाले प्रसन आप से पूछे जाती हैं अंगला क्व दोस्तों तो यहां पर आपको बताना है कि अनित्य के रचनाकार कौन है यहां पर दो लोगों की रचना है दोस्तों अनित्य है ना तो एक तो बदी उज्जमा की और एक मिर्दुला गर्ग की तो यहां पर आपको याद रख रहे ना कि जो बदी उज्जमा है इनकी अनित् कहानी जबकि मिर्दुला गर्ग का ये क्या है वो पन्यास है तो अगर आप से normal question पूछा जाए कि पीली आंधी उपन्यास किसका है अगर इस प्रकार से question आपका आता है पीली आंधी उपन्यास तो मैंने कईवार आपको बताया बोली सर जब सरसों फूलता है खेतों में खेतन में जब सरसों फूलता है तो यहांसा लगता है मानो पीली आंधी आ गई हो कहाँ पे खेतन में खेतन में तो खेतान पीली आंधी कहां आती है वो लिए सर खेतन में ते पीली आंधी उपन्यास किसका होगा खेतन का प्रभा खेतान का लेकिन एक क्वेस्चन हो रहाता है दोस्तों काली आंधी काली आंधी है किसका उपन्यास है तो काली आंधी कमलेस्तुर कासे काली और कासे कमलेस्तुर याद याद रख लेना Confuse नहीं हो ना फिली अंदी और काली यंदीوس काहां आँगी खेतन में तो खेतान और काली आदी। का से काली आदी का से कमले सुर। ठीक है काली यंदीile इस अकूंा किसका है कमले सुर। अब ऐसा अगर question आता है तो कई लोग confused होते हैं कैसे confused होते हैं doubts number 1 रस्मी और रस्मी रथी है ना तो रस्मी तो यहाँ पूचा गया तो यहाँ तो तरप का महादेवी वर्मा हो जाएगा लेकिन यहाँ पर रस्मी रथी पूचा जाता तो तरप दिनकर होता जाद रखटे ना कई लोग confused होते रस्मी और रस्मी रथी में रस्मी महादेवी वर्मा जी की रचना है और यह महादेवी वर्मा जी की बोध धर्म थे प्रभावित ने वे बात करते हैं तो तो डौट न्मर दो की पिता कहानी के लेकर कौन हैं दोस्तो ये तीन लेखकों के द्वारा एक कहानी लिखी गई जिन में देखें अपन ग्यान रंजन की भी पिता कहानी है, महीप सहं की भी पिता कहानी है और धीरेंद्र अस्थाना की भी दोस्तो पिता कहानी है तो आपको याद रखने ना बोले पिता ग्यान देते हैं तो ग् है ना के पिता कहानी है धीरेंद्र अस्थाना और दोस्तों धीरे धीरे पिता हमारा क्या करते हैं ग्यान बढ़ाते हैं है ना हमारा पालन पोशन करते हैं तो धीरेंद्र अस्थाना की भी पिता कहानी है तीनों की है कन्फ्यूज नहीं होना कभी कहानी है और ग्यान रंजन ज देख करना होगा दॉट्स नमर 2 आपका clear बढते हैं दोस्तो अंगले questions के और बसियत नाटक के लेका कौन है बसियत नाटक अब यहाँ भी दोस्तों ढाउट्स आपके लिए होता है क्योंकि यह जो बसियत नाटक है कि बसियत नाटक दो लेख कोंका है। एक तो भगवती चड़ बर्मा और दूसरे नाग बोडस तु आप से जब पूचा जाएगा कि बसियत indigenous के लेख कौन है तो या तो भगवती चड़ बर्मा आपके option में होगा या फिर नांग बोडस आपके option में होगा ठीक है दोनों option में नहीं आएगा आपको याद रखे ना कि वसियत नाटक के लेका कौन है भगवती चड़ बर्मा और नांग बोडस बोले नांग की वसियत भगवती को सौप अपदी भगवती को तो नागबोडस और भगवती चलवर्मा दोनों का नाटक है वसीयत ठीक है तो डाउट्स नमर तीन किलियर है ना अंगला क्वेस्चन है दोस्तों अंगला जो अपना डाउट्स है तीसरा हाती नाटक के लेकर कौन है एक क्वेस्चन पूछा जाता है अं रमेस बक्षी का कि रमेस बक्षी का नाटक है जबकि अंधों का हाती जो नाटक है वो सरद जोसी का है अब यह आप रखेंगे ना बोले अंधों का हाती जोस में आ गया अंधों का हाती काई में आ गया जोस में आ गया है ना और तीसरा हाती तीसरा हाती है बोले रमेस बक् की औप पूचा जाएगा तीसरा हाथी कि रच्नाकार कौन है आप उत्तल लगा दिना हमेश वक्षी आपसे पूचा जाएक अंधों का हा dlatego अप दोस्तो एक वर दोस्त पागल हा थी पागल हाथी ठीक है तो पागल हाती को भी आपको याद रखेना अब एक question और पूछा जाता है दोस्तों doubts number 5 अभिमान मेरू किसे कहा जाता है कई बार पूछा गया अब दोस्तों यहाँ पर एक तो मेरू आ गया मेरू तो बहुत सारे लोग क्या लगा देते हैं मेरू तोंग लगा देते हैं लेक ब्रेंस का भावबूती कहा जाता है पुस्पदंत को याद रखेना इनकी एक रचना आपने पड़ी होगी दोस्तों महा पुरान महा पुरान दोस्तों जिसमें 63 सलाका पुर्सों का वर्नन किया गया है तो पुस्पदंत को अभिमान मेरू कहा जाता है ना कि मेरू तुंग को कन्फ्यूज नहीं होना यहां मेरू आया तो बहुत सारे लगबग मान के चलो की 50% लोग तो मेरू तुंग लगा कर आती जिनको नहीं पता होता ठीक है तो दोस्तों इसी प्रकार से उत्रार्द भक्तमाल की रचनाकार कौन है अब दोस्तों यहां पर देखो कितने डाउट होते हैं आप से question पूछा जाता है भक्तमाल की रचनाकार कौन है फिर पूछा जाता है उत्रार्द भक्तमाल की रचनाकार कौन है फिर पूछा जाता है नव भक्तमाल की रचनाकार कौन है चारों रचनाओं में आप confused होते हो लेकिन याद रख लीना कि उत्रार्द भक्तमा कि जो रचनाकार है वो भारतेंदू है याद रख्टेना बोले भारत में भक्तों के उत्तर देते हैं भगवान भक्तों के उत्तर है ना तो भारतेंदू हो जाएगा अगर भक्तमाल अकेला आपसे पूछा जाए तो नाभादास आई हो जाएगा ठीक है भक्तमाल के टीका कार कौन है तो उत्तर हो जाएगा क्या प्रियादास और आप से पूछा जाए कि नव भक्तमाल की रिचनाकार कौन है नव भक्तमाल के तो आप राधाचन गोस्वामी लगा देना ठीक है राधाचन गोस्वामी तो आपके चार प्रस्णे यहां से बनते हैं भक्तमाल की रिचनाक कौन है तुराधाचण गोस्वामी ठीक है डाउट्स नमबर एक किलियर दूसरी बात करते हैं महापात्र किसे कहा जाता है तो महापात्र आपको बताना है दोस्तों निराला नरहरी बंदीजन रहीम या फिर विद्यापती में से तो यहाँ पर जो डाउट्स नमबर आपका ट की महापात्र कहा जाता है नरहरी बंदीजन बोले हम हरी के नर जो हैं वो हरी के महापात्र हैं क्याद रख ले ना नरहरी बंदीजन इन्हें महापात्र कहा जाता है तो निराला को कहा जाता है महाप्रान बोले हमारा महाप्रान निराला है हमारा महाप्रान निराला है इस प को पता है कि सर ऐ जो कहानी है फ्लैस बैक सेली में लिखी गई कहानी है और इस कहानी के जो लेकक है वो चंद्रधर सर्मा गुलेरी है है ना उसने कहा था बुद्द्धू का कांटा और सोकमा जीबन इनकी तीन प्रसिद्ध कहानिया माने जाती है चंद्रधर धर सर्मा गुलेरी की जब कि दोस्तो उसने नहीं कहा था कि रचनाकार कौन है शेलेश मट्यानी कभी कभी आप से पूछा जाए उसने नहीं कहा था कि रचनाकार कौन है तो आप कहोगी यार कि यह बोई पूछाओगा उसने कहा था लेकिन यह गडबड हो गया होगा तुंने कहा था तुमने कहा था एक राचना नांगरजुन की तो तριम डॉट वाले questionable उसने नहीं कहा था है उसने नहीं कहा था month région अपने देखते हैं दूप दोस्तो आदी काल को CEyes नहीं कहा कई लाता है क्षोछा जाता है और हमल में बहुत सारे लोग killer क्या कर और दूसरा गिरियरसन ने तो अब आप confuse नहीं होना विकल्प में एक ही आएगा या तो रामकुमार बर्मा आपसे दिया जाएगा या फिर गिरियरसन आपको दिया जाएगा ठीक है तो आदिकाल को चारणकाल रामकुमार बर्मा ने भी कहा है और गिरियरसन ने भी कहा है ठी हैं डाउट्स नमबर फाइब जो सबसे खतरनाक कोस्चन है दोस्तों यहां याद रख लेना दोस्तों यह मैंने आपको सुधार के दिया है कि स्वर्न योग जो कहा है वो कहा है श्याम सुन्दर दास ने और स्वर्न काल जो कहा है वो स्वर्न काल कहा है किसने गिरियर सन ने इसको आपको याद रख्टेना है बोले स्वर्न स्वर्न के काल में गिरे स्वर्न के काल में गिरे ऐसे आधरक्टिन आपको स्वर्न के काल में गिरे तो गिरे से बनेगा गिरियर्शन स्वर्न काल और स्याम सुंदर स्वर्न योग है ना पुले स्याम सुंदर का जो योग था वो स्याम सुंदर योग था स्याम सुंदर का तो गिरी अर्शन यह doubts वाला question दोस्तों मैंने इस सुधार के आपको दिया है वीडियो इसको देख लेना और सुधार लेना बिल्कुल चाहिए स्वर्ण योग किसने कहा? स्याम सुन्दर दास ने और स्वर्ण काल किसने कहा? गिरी अर्शन ने आप से एक प्रशन पूछा जाता है कि उर्वसी की रचना कार कौन है? डाउट्स नमर एक उर्बसी की रचना कार कौन है तब आपके मन में एक डाउट्स रहता है कि ये तो दिनकर की रचना है ठीक है एक डाउट्स रहता है लेकिन दोस्तों आपको पता है कि एक रचना जैसंकर पिरसाद की भी उर्बसी है ठीक है यहाँ पर दोनों बिकल्प नहीं दिये जाएंगे जब आपका प्रश्ण पर इच्छा में पूछा जाएगा एक ही बिकल्प आएगा तो यहां पर डाउट्स में नहीं रहना आपको क्या करना है यहां प्राइकर को एक रचना के लिए दोस्तों क्या मिला था और बसी के लिए ग्यान पीट पुरुसकार भी इन्हें मिला था कब मिला था 1972 में ठीक है तो एक चीजा आपको याद रख्टे ना यानि की और बसी रचना इन दौनों रचनावकारों की भी मलब और वसी नाम से इन दोनों की रचना है ठीक है डाउट्स नमर एक आपका किलियर डाउट्स नमर दो देखते हैं दोस्तों हिंदी का पाड़नी किसे कहा जाता है हिंदी का पारणी किसे कहा जाता है अब दोस्तों यहाँ पर किया doubts रहता है आपका, सबसे पहले, आप से पूछा जाता है हिंदी का पारणी और आप आंखे बंद करके लगाते कामता प्रसाद गुरु, ठीक है, जब कि question ऐसा नहीं है, हिंदी का पारणी आप से पूछा है, अगर तो आपको लगाना किसोरी दास बाचपेई, अगर हिंदी का पाड़नी आपसे पूछा है, तब आपका उत्तर होगा किसोरी दास बाचपेई, लेकिन अगर यहाँ पर आपसे पूछा कि हिंदी ब्याकरण का पाड़नी, अगर आपसे हिंदी ब्याकरण का पाड़नी प प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने कि अब यहाँ पर क्या डाउट्स रहता है दोस्तों यह डाउट्स रहता कि प्रियोग बाद का जब प्रिवर्तन या प्रियोग बाद के जब प्रिवर्तन अग्ये माने जाती हैं तो प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग भी किस ने किया होगा अग्ये ने ऐसा का किसने नंद दुलारी बाचपई ने लेकिन अगर यहां question पूछा जाता है कि प्रियोग बात की प्रिबर्तक कौन है तो आप लगाओगे क्या अग्ये प्रियोग बात की प्रिबर्तक कौन है तो अग्ये प्रियोग बात सब्दिका सबसे पहले प्रियोग किसने किया तो तो डाउट्स नमर तीन आपका यहां से किलियर हो जाता है बात करते हैं दोस्तो डाउट्स नमर चार की एक रास्ट्री आत्मा नाम से किसे जाना जाता है अब यह ऐसा अगर क्वेस्ट्टन आपसे पूछा जाए अगर आपसे पूछा जाएगा एक रास्ट्री आत्मा नाम से किसे जाना जाता तो आप लगाती राजा राम सोकले अगर आपसे पूछा जाता कि एक भारती आत्मा नाम से किसे जाना जाता तो आप क्या लगाते दोस्तो माखालाल चत्रवेदी तो जो दो डावट्स दो प्रश्ने डावट्स वाले आते हैं आप से पूछा जाएगा एक भारती आत्म किसे जाना जाता। तो आप माकरला चुत्रवेदी लगाना और एक राष्टी आत्मा नाम से किसे जाना जाता तो आप क्या लगाओगे राजा राम सुक्ले तो डाउट्स नमर चार आपका बिलकुल किरिया ठीक है डाउट्स नमर पाँच है ना अपरण्स का भावबूती किसे कहा जाता है तो यहाँ पर दोस्तो दो चीजें बनती हैं एक तो पूछा जाता है अपरण्स का बालमी की पूछा जाता है तो अपरण्स का बालमी की और अब ब्रंस का भावभूती कहा जाता दोस्तों पुस्प दंत को, अब हमें काई की भावभूती लगाना है और इसरा हम पुस्प की भावभूती लगाएंगे, है ना, तो आप से पूछा जाएगा अब ब्रंस का भावभूती किसे कहा जाता तो आप उत्तर लगाओगे पु किस ने कहा यहां पर दोस्तों बहुत सारा डाउट्स रहता है डाउट्स क्यांसा रहता है दो क्वेस्चन पूछे जाते हैं एक तो पूछा जाता है कि कभीर की भासा को पंच मेल खिचली किस ने कहा और दूसरा पूछा जाता है कभीर की भासा को शाधुकली किस ने कहा तो और दोस्तो कबीर को बाणी का डिक्टेटर किस ने कहा तीसरा question इन तीन में doubts रहते हैं अब इस doubts को आज हम clear करते हैं doubts नमर अपना first यही है कि कबीर की बासा को साधुक्ली किस ने कहा तो तब ऐसा अगर पूचा जाए साधुक्ली किस ने कहा तो आपको लगाना राम चंदर स् और अगर आपसे पूचा जाए कि कबीर की बासा को पंचमेल खिच्डी किस ने कहा तो पंचमेल खिच्डी किस ने कहा स्याम सुन्दर दास ने अब उर्यसर इसको कैसे याद रखेंगे तो आपको बता है जब पंचमेल खिच्डी बनेगी तो वो खराब बनेगी या फिर स सुन्दर पंचमेल खिचडी बनी सुन्दर बनेगी न पंचमेल तो स्याम सुन्दर पंचमेल कहेंगे और राम चंशुकल क्या कहेंगे साधुकली कहेंगे यह आपको याद रखेंगे न अब आपने देखा होगा राम बनवास गयते साधु के बेस में गयते न तो साधुकली कौन कहेगा राम से राम चंशोकले पंचमेल के चली कौन कहेगा से आम सुंदर दास है ना बाणी का डिक्टेटर किसे कहा या है हजारी पिरसाद दुवेदी है ना हजारी पिरसाद दुवेदी ने बाणी का डिक्टेटर कहा तो डाउट्स नमबर एक आपका यहाँ पर किलि अब यहां पर दोस्तों confusion वाला सिस्टम रहता है अर्धनारीस्वर की रचना कार कौन है यह आपसे पूचा जाता है तो आपको यहां पर याद रखेना दोस्तों कि अर्धनारीस्वर एक तो दिनकर की भी रचना है और दूसरा विश्णुप्रभाकर की भी रचना है लेकिन आपको कैसे याद रख लेना दोस्तो दिनकर का ये क्या है निबंद है दिनकर का ये क्या है अर्धनारी सुर निबंद है जबकि विश्णु प्रभाकर का ये क्या है दोस्तो ओपन नियास है ठीक है इसको अपन को याद रख लेना है दिनकर का क्या है निबंद है विश्णु प्रभाकर का क्या है उपन्यास तो अर्धनारी सुर दोस्तो इस प्रकार से अगर रचना पूछी जाएगी अर्धनारी सुर की रचनाकार कौन है तो यह दौनों नहीं दिया जाएगा किसी में से दौनों में से एक दिया जाएगा ठीक है अगर आप से पूछा जाएगा कि अ अब दोस्तों यहां पर आते त्रसंकु के रचनाकार कौन है यह त्रसंकु कई बार रचना पूछी गई दोस्तों त्रसंकु के रचनाकार कौन माने जाते हैं तो त्रसंकु देखो तीनों की रचना है दोस्तों अग्ये की रचना है ब्रज मोहन सह की रचना है और मन्नु भं आप लोग पढ़ते कि सर्ट्रसंखु रचना आती है कभी आप मन्नु भंडारी बता देते हो कभी अग्गे बता देते हो लेकिन आज का जो डौट से वो आपका आज किरीयर होना चाहिए अग्गे जी का तृसंखु क्या है निबंद है दोस्तों निबंद है ठीक है ब्रजम पर आपको doubts नहीं करना, आप से अगर पूछा जाए कि त्रिसंकु कहानी संग रहे, कि लेखी क्या कौन है या लेखा कौन है, तो मन्नु भंडारी, ठीक है, अगर आप से पूछा जाए त्रिसंकु नाटक किसका है, तो आप बताओगे ब्रज मोहन से, त्रिसंकु दोस्तो न आपके बिकल्प में होगा, तीनों कभी नहीं होगा, ठीक है, तो त्रिसंकु निबंद किसका अग्ये, त्रिसंकु नाटक ब्रज मोहन से, हैना त्रिसंकु दोस्तो कहानी संग रहे, मन्नु भंडारी, ठीक है, तो doubts नमर दोस्तो अपना ये clear होता है, हैना सभी का doubts, इसी प पन्यासकार कौन माना जाता है, प्रतम, ठीक है, तो प्रतम एतियासे को पन्यासकार कौन माने जाते हैं, तब यहां आपका doubts रहता है, ब्रंदावन लाल बर्मा में, और किसोरी लाल गोश्वामी में, हैना, जबकि दोस्तों आपको पता है, हिंदी के प्रतम एतियासे को प माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं एतिहासिक कहानी के जनक कौन माने जाते हैं ब्रंदावन लाल वर्मा जबकि हिंदी के प्रतम एतिहासिक उपन्यासकार माने जाते कौन के शोरी लाल गोश्वमी है ना तो इसको याद रखें ना इसका उत्तर आपका क्या होगा हिंदी क प्रत्रम अतियासिक उपन्यास कार के सोरी लाल गोसवमी जबकि हिंदी के प्रत्रम कहानी है दोस्तो अतियासिक कहानी के जो जनक माने जाते एतिहासिक कहानी के जो जनक माने जाते वो ब्रंदावन लाल बर्मा ठीक है ब्रंदावन लाल बर्मा को एतिहासिक कहानियों की परंपरा का जनक ब्रंदावन लाल बर्मा एतिहासिक दोस्तो उपन्यास की परंपरा का जनक के सोरी लाल गोस्वमी या हिंद प्रस्ट पर ये question पूछा जाता है कठेन काब का प्रेत किसे कहा जाता है और दूसरा question पूछा जाता है कठेन गद्द का प्रेत किसे कहा जाता है दौनों में लोग कनिफ्यूज होते हैं कठेन काब का प्रेत और कठेन गद्द का प्रेत तो यहाँ पर एक का प्रेत केश अदास को ही कहा जाएगा जबकि दोस्तों अग्गे ने आपने काब रचना भी की है गद्ध में भी इन्होंने दोस्तों रचनाई की है तो कठन गद्ध का प्रेत अग्गे कठन काब का प्रेत केश अदास दो क्वेस्चन यहाँ पर डाउट्स वाले बनते हैं और दोनों question आते हैं परिक्षा में हमेशा गलत होते हैं doubts में कठेन काब तो काब किसने लिखा case अउडास ने तो case अउडास है ना कठेन गद तो गद दोस्तो अगव याद रख ली ना यहांसे question आते हैं और case अउडास रीतिकाल के प्रवर्तक माने जाते हैं आपको पता है ड अगर पूछा जाता है अगर आपसे पूछा जाता है दोस्तो नगेंदर ने रीतिकाल का प्रवर्वर्टक के से माना तब आपका उत्तर होता है के सवधार तो अपना की सन्यासी किसकी रचना है अब दोस्तो यहां पर आपसे आपको क्या है कन्फूज होता है अगर इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि आपको पता है कि लच्वी नाराण मिस्र की रचना है लेकिन इसकी बिधा क्या है वो देखना है अपन को कीला चंद्र जोसी की जो सन्यासी रचना है इसकी बिधा है दोस्तो उपन्यास यानि कि यह कीला चंद्र जोसी का क्या है उपन्यास है जबकि यह लच्वी नाराण मिस्र का क्या है नाटक के नाटक आपको पता है पुलिसर लच्वी के नाटक में है ना लच्वी का नाटक छोड़के लोग क्या बन जाते हैं सन्यासी बन जाते लच्छमी का नाटक तो लच्छमी नारण मिस्त्र नाटक से नाटक है और सन्यासी बन जाते तो सन्यासी इनका नाटक है ना इलाचन जोसी का इस सन्यासी क्या है ओपन्यास ठीक है इसको देखेंगे अब दोस्ता दूसरा आपका डाउट से मुक्ति पत ये किसकी रचना है अब मुक्ति पत के बारे में दोस्तों आपको दिख रहे होंगे उदैसंकर भट इलाचन जोसी और अभय मौर की तीन लोगों क अगर ऐसा कॉस्चन आएगा तो ये कॉस्चन गलत होगा क्योंकि उदैसंकर भट की भी रचना है इलाचन जोसी की भी है अभय मौर की है लेकिन अगर आपसे पूछा जाएगा कि मुक्ति पत नाटक किसका है तो आपका उत्तर उदैसंकर भट होगा आपसे पूछा इसको आपको याद रखे ना फुदय संकर भट का मुक्तिपत क्या है नाटक है इसको याद रखना अब दोस्तों पंचबटी प्रिसंग पंचबटी प्रसंग किसकी रचना है एक रचना आती है दोस्तों पंचबटी एक आती है पंचबटी और एक रचना पूछी जाती पंचबटी प्रसंग ठीक है तो पंचबटी ये तो आपको पता है कि पंचबटी ये जो रचना है ये क्या है दोस्तों खंड का भे में अत्र निराला और मेत्री शरंगुप्त की रचना पंचबटी आज से दोस्तों आपका ये डाउट्स भी किलियर अब याद रखते ना पंचबटी निराला पंचबटी पर संग पंचबटी मेत्री शरंगुपत पंचबटी पर संग निराला ठीक है फिर यहां पर बात करते बापसी किसकी रचना है बापसी तो बापसी के बारे में दोस्तों आपने कई बार पढ़ा होगा उसा प्रियंबदा ये तो सबको पता है कि बापसी उसा प्रियंबदा की क्या है कहानी है लेकिन अगर आप से पूछा जाए कि बापसी एकांग की किसकी है तो आपको क्या बताना है बापसी एकांग की की रचना का रुदय संकर भट है बापसी कहानी उसा प्रियमबदा ठीक है इसको याद रखे ना और आपसे नौर्मल पूछा जाए बापसी किसकी रचना है तो इन दो में से एक option आपको मिलेगा या तो उसा प्रियमबदा या उदय संकर भट दोनों एक साथ नहीं मिलेंगे डाउट्स किलियर इसी प्रकार से दोस्तों आपको बने रहना है वीडियो को लाइक और सियर जरू करना है आपका अंगला डाउट्स से रस बिमर्स किसकी रचना है रस बिमर्स के लिए का कौन है यहां तो सीधा सीधा है दोस्तों रस बिमर्स राम मूर्ती तरपाटी रसमी मांसा राम चंदर स्टुकल रस दांत डाक्टर नगेंदर हैना कई बार पूचा गया कि डाक्टर नगेंदर इनकी रचना कौन सी है रस दांत राम चंद सुकल रसमी मांसा हैना डाक्टर राम किडियर होता हैं डाउट्स को भी अपन को किडियर करना है ठीक है स्वचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया था अब देखते हैं दोस्तों इस प्रस्ण में बहुत सारे लोग गलत करके आएंगे क्योंकि क्योंकि उनको पता है कि स्वचंता बाद के प् सब्द का प्रियोग सबसे पहले किया था मोपताथा इनको आपको याद रख लेना है दोस्तों ठीक है इन्हें स्रीधर पाठक को एक क्वेस्चन आता है प्रिकृति का सुकुमार कभी किसे कहा जाता है प्रिकृति का चितेरा कभी कैसे कहा जाता है लोग लगा देते आखे बंद करके पंत है लेकिन एक क्वेस्चन आता है कि प्रिकृति का उपासक कभी किसे कहा जाता है तब दोस्तों फ बहुत अच्छे से पढ़ना है डाउट्स नमर दो फूलों का गुच्छा की रचना कार कौन है यहां दोस्तों कैसर फस जाती है फूलों का गुच्छा और फूलों का कुरता एक क्वेस्चन पूछा जाता है फूलों का कुरता के किसकी रचना है तो फूलों का गुच्छा र पहनेगा उसका यस बहुत होगा बहुत है ना यस होगा तो यस पाल फूलों का कुरता यस पाल फूलों का गुच्छा भारतेंदू हरिश्चंद इनको अपन को याद रख लिना है अब दोस्तों एडाउट्स नमबर अपन तीन हिंदी का प्रतम कभी कौन है अब यहां भी हिंदी का प्रतम कभी कौन है तो उत्तर लगाती सरहपा है ना लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि हिंदी का प्रतम महा कभी कौन है तो आपको उत्तर लगाना चंद वर्दाई ठीक है चंद वर्दाई आपका सही उत्तर होगा हिंदी का प्रतम महा कभी पूचा तो चंद व अंगला है योगधार की रचनाकार कौन है योगधार अब यहां से दो रचना याती है दोस्तों एक तो पूछी जाती है योगधार और दूसरी पूछी जाती योगधारा अब इनको अपको दोस्तों क्या करना है अच्छे से पढ़ देना है योगधारा बोले योग की धारा तो याद रख़े ना, तो योग की अगर धारा आकी मत्रा लगी हो, धारा की बात हो, तो उत्तर हो जाएगा नागरजुन, और धार की बात हो, तो सोहनलाल दुवेदी, योग धार, योग धार के लिए का कौन है, शोहनलाल दुवेदी, योग धारा के लिए का कौन है, नाग थीक है, तो दौनोंग चीज़े के लिएर, योगधार पूछा जाएगा तू आपको क्या लगाओगे? सौहनलां दोवेदी, योगधार आप पूछा जाएगा तो आप क्या लगाओगे? नागरजुन, इनका बास्तविक नाम क्या था? पता है, बैदनात, किसका? नागरजुन का और बैदनात दुबेदी आपको पता है किसका नाम था उपनाम हजारी परसाथ दुबेदी का उपनाम भी बैदनात दुबेदी था है ना ये भी याद रखेंगे तो आपने क्या याद किया योगधारा नागरजुन योगधार चोहनलाल दुबेदी के लिए अंगला डाउट से समाई देवता के रचनाकार कौन है तो आप सीधे सीधे क्वेस्टन लगाना बताईए अगर आपको बनता है तो उत्तर जलू बताएं शमाई देवता के रचनाकार कौन है तब दोस्तों आपका राइट आंसर होता है कि समाई देवता के सर रचनाकार कौन है नरेश महता लेकिन एक question यहीं और पूछा जाता है साहत देवता एक पूछा जाता है साहत देवता साहत देवता के रिचनाकार कौन है अब दोस्तों ये साहत देवता है क्या है निबंद है और ये निबंद किसका है मैंने आपको कई बार बताया कि साहत देवता को माखन खवाना है और समय देवता है इसलिए लोग नरेश बन जाते हैं फुले वो नरेश बन गया फुले समय देवता है है ना तो समय देवता की लंबी कविता है दोस्तों किसकी नरेश महता की और साहत देवता की रिचनाकार कौन है माखल लाल चु कन्फ्यूजन है कन्फ्यूजन कन्फ्यूजन ही होना समय देउता नरेश्च महता और साहत देउता माखलाल चुत्रविदी इन प्रश्णों को बहुत अच्छे तरीके से ढंक से पढ़ना है दोस्तों एक क्वेस्चन आपसे पूछा जाता है कलम का मजदूर की रचनाकार कौ है दोनों में कन्फ्यूज कलम का मजदूर और कलम का सिपाही कभी कभी कलम का सिपाही पूछा जाता है तो हम कलम का मजदूर उत्तर लगा आते हैं और कभी कभी कलम का मजदूर पूछा जाता है तो कलम का सिपाही उत्तर लगा आते हैं ऐसा नहीं करना है इसको देखो दोस एक कलम का मजदूर एक जीवनी के लिए का कौन है मदन गुपाल है ना और दोस्तो एक पूछा जाता है कलम का सिपाही कलम का सिपाही ठीक है तो कलम का सिपाही जीवनी एक इसने लिखी अमरत राय ने है ना आपको पता होगा प्रेमचंद के पुत्र का नाम था अमरत राय प दोस्तो बास्तविक नाम क्या था धनपतराई उर्दू में किस नाम से लिखते थे नवाव राय नाम से प्रेम चंद इन्हें नाम दिया किसने दया नारान नगम ने ठीक है अब दोस्तो इनके पुत्र का नाम था अमरतराई इन्होंने जीवनी लिखी थी कलम का सिपाही को याद रखने ना कि तर मास मजदूर उतर iad और मास कि इसका उतर मधन इपाल आता है बाकि आप कलमकासिपवाही अपने अप उतर लगाके आऊगए कि अमरत राए की हैं डाउट्स को कुलियर करने के लिए इतना उयाद रखनेना तो डाउट्स नम्मर एक कलियर कलम का मजदूर मदन गुपाल कलम का सिपाही अमरत राय ठीक है अंगला डाउट्स अंगला डाउट्स आपको होता है मेरी जीवन यात्रा आत्म कथा के लेकग कौन है मेरी जीवन यात्रा यहां दोस्तों आपको डाउट्स होता है दो लोगों की रचना दो लोगों की आत्म क तो आपको याद रख लेना जल्दी आदा भो जाती है जानकी देवी बजाज ठीक है और राहुल सांक्रित तो doubt नमर दो आपका clear दौनों की आत्मकथा एक ही नाम से है ठीक है अंगला question है दोस्तों अर्द कथा किसकी आत्मकथा है अर्द कथा और अर्द कथानक है ना इस प्रकार से दोस्तों अपन देखते हैं तो अर्द कथानक एक दोस्तों बनारसी दास जैनकी है आपको पता होगा हिंदी की प्राचीन आत्मकथा मानी जाती है कौनसी अर्द कथानक ठीक है अर्द कथानक ये बनारसी दास जैनकी और कहीं कहीं इसको आपको अर्द कथा लिखा भी मिल जाएगा बनारसी दास जैनकी तो confused नहीं होना ये बनारसिदास जेन की अर्द कथानक भी है और अर्द कथा भी लिखा मिल जाता है लेकिन दोस्तों अर्द कथा एक नगेंदर की भी आत्म कथा है अब इसमें अपन कभी कभी कन्फ्यूज हो जाते हैं है ना क्योंकि आफ्सन में होता है बनारसिदास जेन ना होकर कि बनारस दास चतुरवेदि होता है लगा今 सिडास चतुरवेदि की ना आत्मकथा मानी जाती है और अर्द कथा के दोस्तो है और बनारसिदास जेन और बनारसिदास चतरवेदी इन में confusion नहीं होना आपको ठीक है तो आपका यहाँ पर doubts clear कि सर बनारसिदास जेन की अर्द कथानक डाक्टर नगेंदर की अर्द कथा और दोस्तो यहाँ पर बनारसिदास जेन और बनारसिदास चतरवेदी में confusion अंगला question देखो अंगला हिंदी का प्रतम द्यानेक समाचार पत्र कौन सा है यहां भी लोग confused होती है आप से पूछा जाता है कि हिंदी का प्रतम समाचार पत्र कौन सा है आप बिलकुल लगाते हो उदंत मारतंड लेकिन आप से पूछा जाता है कि हिंदी का प्रतम द्यानेक समाचार पत्र कोन सा है तब भी आप अधंत मारतंड लगा आती हो ऐसा नहीं करना आप से पूछा जाए कि हिंडी का प्रिथम समाचार पत्र कौन सा है आपको अधंत मारतंड नहीं लगाना क्योंकि जो द्यानेक प्रिथम द्यानेक समाचार पत्र था बोता कौन सा समाचार सुधावर्षन है ना इसके संपादक्ति स्याम सुन्दर सैन ठीके इसको याद रख़े ना दोस्तो स्याम सुन्दर सैन के समाचार सुधावर्षन ठीके और उधन्त मारतंड यह आपको याद रख़े ना ठीक है यह दोस्तों यह हिंदी का प्रतम है है ना और यह सापता है कि और यह हिंदी का प्रतम दैनेक समाचार पत्र है डाउट्स के लिए आंगे बढ़ते हैं अंगला क्वेस्चन यहां मिट्टी की बरात के रचना कार कौन है मिट्टी की बरात अब यहां पर दोस्तों क पनिफ्यूज आपके लिए होता है एक तो ए कि कुछ लोग बोलते हैं सर सिवमंगल से सुमन की रचना है बिलकुल है कुछ लोग बोलते हैं त्रिलोचन की रचना है बिलकुल है दौनों की रचना है दोस्तों ये ठीक है आपको याद रख रहेना है कि सर ये मिट्टी की बरा जो है यह से उमंगल से सुमन का कभीता संगरह है है ना जबकि त्रिलोचन की यह क्या है कभीता है याद रख़े ना मिट्टी की बरात कभी आपसे पूछे जाए कि मिट्टी के बरात की रिचनाकार कौन है तो आपका ओप्सन में एक ही होगा अगर इस प्रकार से क्वेस्चन आएगा या आपसे पूछ जाएगा कि मिट्टी की बरात कभीता संगरह की रिचनाकार कौन है तब आपका ओतर से दोस्तो आपसे पूछा जाता है तो मिट्टी की बरात की रिचना कारकॉन इस प्रकार से अगर question आएगा तो इन दो में से आपका एक ही option आएगा क्या तो सigumangal kenso man या फिर three lotion ठीक है क्योंकि ए दोनों की रिचना है दोस्तों मिट्टी की बरात confuse, दूर है na इस प्रकार से अब दोस्तों यहाँ पर अपन रोज यह अपना doubts session चलता है, doubts अपन clear करते हैं, यहाँ पर अपन ने हिंदी के परतम दैनेक समाचार पत्र को पढ़ा, मिट्टी की बरात को देखा है ना, और दोस्तों जीवनी देखी अपन ने कलम का सिपाही, कलम का मजदूर, इनका doubts clear किया, तो यही दोस्तों अनेकों वीडियो आने वाले हैं, आपको बस क्या करना है, ऐसा ही session अपना चलता है, और बढ़िया से बढ़िया दोस्तों आपको course कराया जाता है, self study classes app पर, आपको कुछ नहीं करना है, आप दोस्तों अगर हिंदी साहित के student है, तो self study classes से आपको जरूर आपको self study classes एप डाउनलोड करना है, और एप डाउनलोड आप कर लेते हो दोस्तों, तो आपको बहाँ पर हिंदी साहित का संपूर कोर्स लांच किया गया, उस कोर्स में admission ले सकते हो, PGT, PGT का modern paper लांच किया गया, उसमें आपको लेना तो ले सकते हो, 3000 प्रश्णों की test series ल प्रोवाइट की जाती है, जहां पर टिर्की, वीडियो, विस्त्रे तद्यान, टॉपिक वाइस, टेस्ट के सारी चीज़े मिलती है, ठीके तो जरूर जुड़े, नीचे नंबर चला है, तो नंबर पर भी संपर कर सकते हैं, और दोस्तों जुड़े रहें, वीडियो को ला आइकन उसमें लगा हुआ है, तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है, और ऐसे आइकन में आपको एप मिलने बाला है, ठीके, तो दोस्तों हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा, यह Self Study Classes, ठीके, यह Play Store में आपको Self Study Classes का एप दिखने बाला है, ठीके, यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे